दोस्तों कि आपने कभी सोचा है कि सीप के अंदर ये खुबसूरत मोतिया आखिर आती कहां से हैं आपने अक्सर देखा होगा कि लोग सीप के अंदर से काफी सारी खुबसूरत मोतिया निकालते हैं जिसका इस्तमाल जेवर बनाने में किया जाता है ये मोतिया artificial मोतियों से भी काफी जादा महंगी होती है पर ये सीप के अंदर आती कहां से है चलिए जानते हैं दरसल जब सीप के अंदर कोई रेत ककण या फिर छोटे मोटे कीड़े चले जाते हैं तो ये सीप इस कीड़े या कंकर के उपर एक लेयर चढ़ाने लगता है जिसे नेकर बूलते हैं और कई सालों तक इस लेयर के चढ़ते रहने से मोतियार हो जाती है और हाँ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना